नमस्कार दोस्तों, ये video SBI cashback credit card के बारे में है। अगर आप क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हो और क्रेडिट कार्ड पर कैशबैक का बेनिफिट लेना चाहते हो तो ये क्रेडिट कार्ड सबसे बेस्ट क्रेडिट कार्ड है। इस क्रेडिट कार्ड पर आपको पाँच परसेंट कैशबैक बेनिफिट मिलेगा अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करोगे, और अगर आप ऑफलाइन शॉपिंग करते हो तो आपको एक परसेंट कैशबैक का बेनिफिट मिलता है। इस क्रेडिट कार्ड पर आप एक महीने में, एक स्टेटमेंट साइकिल में आप मैक्सिमम पाँच हज़ार रुपये तक का कैशबैक का बेनिफिट ले सकते हो। अगर आप किसी दूसरे क्रेडिट कार्ड के माध्यम से शॉपिंग करते हो और कैशबैक का बेनिफिट लेते हो तो उन पे कुछ कंडीशन होती है, उनके जो सेलेक्टेड पार्टनर है अगर आप वहां से शॉपिंग करोगे तभी आपको कैशबैक का बेनिफिट मिलता है। लेकिन SBI cashback credit card पर आप जिस प्लेटफॉर्म के माध्यम से शॉपिंग करते हो ऑनलाइन या ऑफलाइन, तो आपको कैशबैक का बेनिफिट मिलेगा। लेकिन क्रेडिट कार्ड पर कैशबैक का मैक्सिमम बेनिफिट लेने के लिए बैंक की कुछ कंडीशंस होती है, क्रेडिट कार्ड की कुछ कंडीशंस होती है, उनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। उनको आप फॉलो करोगे तब भी आप मैक्सिमम कैशबैक का बेनिफिट ले सकते हो। इस वीडियो में हम डिटेल में जानकारी डिस्कस करेंगे कौन कौन सी कंडीशंस है, उनको कैसे आपको फॉलो करना है, इस क्रेडिट कार्ड के फीचर्स क्या है, इसमें आपको फीस और चार्जेस क्या क्या लगेंगे, इसके बारे में डिटेल में जानकारी डिस्कस करेंगे। और ये क्रेडिट कार्ड ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है, इसको ऑनलाइन आवेदन करना बिल्कुल आसान है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप घर बैठे ही ऑनलाइन आवेदन करके ये क्रेडिट कार्ड ले सकते हो। इस क्रेडिट कार्ड के फीचर्स क्या है और चार्जेस वगैरह क्या है, फीस वगैरह क्या है, इसकी डिटेल में जानकारी हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से डिस्कस करेंगे ताकि आपको कंप्लीट जानकारी समझ में आ सके। तो आगे की जानकारी हम देखेंगे स्क्रीन के माध्यम से। तो सबसे पहले हम SBI cashback credit card के फीचर्स को डिस्कस करेंगे। ये जो पेज आपको अभी दिखाई दे रहा है ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पे इसके बारे में कंप्लीट जानकारी दी गई है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा जब भी आप कोई क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करो, चाहे किसी भी क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो आपको उसकी ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से एक बारी जानकारी जरूर वेरीफाई कर लेनी है। अभी यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है फीचर्स, सबसे ऊपर आपको दिखाई दे रहा है कार्ड कैशबैक, तो यहाँ पे पाँच परसेंट कैशबैक मिलेगा ऑनलाइन शॉपिंग पे और एक परसेंट कैशबैक मिलेगा ऑफलाइन शॉपिंग पे। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, एक जो स्टेटमेंट साइकिल होता है उसमें आपको अधिकतम पाँच हज़ार रुपये तक का ही कैशबैक बेनिफिट मिलेगा। चाहे आप ऑफलाइन कर रहे हो, ऑनलाइन शॉपिंग कर रहे हो, आपको अधिकतम पाँच हज़ार रुपये तक का कैशबैक बेनिफिट मिलेगा। जब आप पाँच हज़ार रुपये तक का कैशबैक बेनिफिट कंप्लीट कर लेते हो तो उसके बाद आप शॉपिंग करते हो, उस पर आपको कैशबैक बेनिफिट नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको ये भी ध्यान रखना है, कुछ कैटेगरी है वहाँ पे आपको कैशबैक बेनिफिट नहीं मिलेगा। जैसे अगर आप कोई ईएमआई वगैरह के लिए पे करते हो तो आपको कैशबैक का बेनिफिट नहीं मिलेगा। यूटिलिटी बिल पे करने के लिए आपको कैशबैक का बेनिफिट नहीं मिलेगा। इंश्योरेंस के लिए पे करते हो तो नहीं मिलेगा। अगर आप फ्यूल के लिए पे कर रहे हो तो आपको इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। रेंट वगैरह पे करने के लिए अगर क्रेडिट कार्ड का यूज़ कर रहे हो तो आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। वॉलेट वगैरह लोड कर रहे हो तो आपको कैशबैक का कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। इसके अलावा आप स्कूल और एजुकेशन की सर्विस लेने के लिए अगर पे कर रहे हो तो उसके लिए भी आपको कैशबैक का बेनिफिट नहीं मिलेगा। ज्वेलरी पे नहीं मिलेगा, रेलवे पे नहीं मिलेगा और एटीएम से विड्रॉल कर रहे हो तो भी आपको कैशबैक का बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, यहाँ पे आपको कैशबैक का बेनिफिट नहीं मिलेगा।
यहाँ पे आपको कुछ डिटेल दिखाई दे रही है। ऑनलाइन स्पेंड करने पे फाइव परसेंट कैशबैक है और ऑफलाइन स्पेंड करने पे एक परसेंट कैशबैक है। तो यहाँ पे आपको कुछ और चीज़ें ध्यान में रखनी है कि ये कैशबैक आपको कैश में मिलता है। जैसे यहाँ पे डिटेल में दिया गया है, अगर आप कोई पैंतालीस हज़ार रुपये की, यहाँ पे एग्जांपल दिया गया है, अगर आप कोई पैंतालीस हज़ार रुपये की शॉपिंग करते हो ऑनलाइन ऑफलाइन मिला करके, और उसमें से आपकी पैंतीस हज़ार रुपये के मान लेते हैं कि ऑनलाइन शॉपिंग है और ऑफलाइन शॉपिंग आपकी दस हज़ार रुपये की है, उनमें से आपने दस हज़ार रुपये की ई एम आई परचेज किया है, यानी कि दस हज़ार रुपये की आपकी ई एम आई है, तो आपको कैशबैक का बेनिफिट कैसे मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हो दस हज़ार प्लस पैंतीस हज़ार, यहाँ पे टोटल पैंतालीस हज़ार हो गया। इसमें से माइनस कर देंगे दस हज़ार, क्योंकि ई एम आई परचेज पे आपको कैशबैक का बेनिफिट नहीं मिलता है, तो इसमें से दस हज़ार रुपये माइनस कर दिया। इसके बाद यहाँ पे दिखाई दे रहा है पाँच परसेंट आपको पच्चीस हज़ार रुपये जो आपने ऑनलाइन शॉपिंग की है उस पर पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा, जो कि आपका बारह सौ पचास रुपये रहेगा, और एक परसेंट कैशबैक बेनिफिट मिलेगा आपको दस हज़ार की शॉपिंग पे जो कि आपने ऑफलाइन की है, उस पर आपका टोटल जो कैशबैक अमाउंट होगा वो सौ रुपये का होगा। तो टोटल जो आपको कैशबैक बेनिफिट मिलेगा इस एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग वो आपको तेरह सौ पचास रुपये मिलेगा। ये एक एग्जाम्पल है आपको समझाने के लिए कि ईएमआई वगैरह है उसको माइनस कर दिया जाता है और उसके बाद जितना भी अमाउंट आपका ऑफलाइन ऑनलाइन शॉपिंग का होता है उस पे आपको कैशबैक बेनिफिट मिलता है। यहाँ पे कुछ कैटेगरी दी गई है, इन कैटेगरी में अगर आप परचेज कर रही हो, इन कैटेगरी के लिए पे कर रहे हो तो आपको कैशबैक का बेनिफिट नहीं मिलेगा। यहाँ पे विड्रॉल का नहीं दिया गया, अगर आप एटीएम से विड्रॉल कराते हो तो आपको कैशबैक का बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे कुछ कैटेगरी इनको आपको ध्यान में रखना है। आपको क्रेडिट कार्ड यूज करने से बेनिफिट हो सकता है, लेकिन आपके पास पूरी जानकारी होनी चाहिए। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूंगा कि कैशबैक का जितना भी अमाउंट आप अर्न करते हो वो दो दिन के बाद आपकी स्टेटमेंट में क्रेडिट किया जाता है। इसको समझने के लिए यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया है, यानी कि हमारी जो स्टेटमेंट साइकिल है वो हम मान लेते हैं 16 जनवरी से लेकर के 15 फरवरी तक हमारी एक स्टेटमेंट साइकिल है। तो इस ड्यूरेशन में जितना भी कैशबैक बेनिफिट आपको मिला है वो क्रेडिट होगा दो दिन के बाद, यानी कि 17 फरवरी तक ये अमाउंट क्रेडिट होगा। तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है, जितना भी कैशबैक आप अर्न करते हो एक महीने में वो दो दिन के बाद क्रेडिट होगा। इसके बाद हम जानकारी डिस्कस करेंगे फीस और चार्जेस के बारे में, इसमें कितनी फीस लगती है, चार्जेस क्या लगेगा। तो ये क्रेडिट कार्ड अगर आप अप्लाई करते हो तो आपको नौ सौ निन्यानवे रुपये की फीस लगेगी। इसकी जो फीस है वो नौ सौ निन्यानवे रुपये की है और यहाँ पे आपको वेलकम बेनिफिट वगैरह कुछ नहीं मिलता है। नौ सौ निन्यानवे रुपये प्लस आपको अठारह परसेंट जीएसटी भी लगती है। और इसकी रिन्यूएबल फीस है वो भी आपको ध्यान में रखना है, इसकी रिन्यूएबल फीस है वो भी नौ सौ निन्यानवे रुपये है, लेकिन ये आपकी रिवर्स हो सकती है। यहाँ पे कंडीशन ये है कि आप पिछले एक साल में दो लाख रुपए की ट्रांजेक्शन इस कार्ड के माध्यम से करते हो, दो लाख रुपए का स्पेंड करते हो, तो आपको रिन्यूएबल फीस है वो नहीं लगेगी। ठीक है, तो ये इसके फीस और चार्जेस के बारे में है। और इस कार्ड पे आपको वेलकम बेनिफिट नहीं मिलता है, एयरपोर्ट लॉन्च एक्सेस बेनिफिट भी नहीं मिलता है। ये क्रेडिट कार्ड आपको कैशबैक का बेनिफिट देता है और कैशबैक के लिए ये बेस्ट क्रेडिट कार्ड है। इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कैसे करें? क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप घर बैठे ही अप्लाई कर सकते हो।
ये credit card apply करने के लिए आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, आधार नंबर होना चाहिए, आपकी फ़ोटो होनी चाहिए और बैंक अकाउंट की डिटेल होनी चाहिए। तो ये सारे डॉक्यूमेंट आपके पास है, आप इस credit card को आसानी से अप्लाई करके प्राप्त कर सकते हो। तो ये थी जानकारी SBI cashback credit card के बारे में। ये credit card वाकई बहुत बेस्ट क्रेडिट कार्ड है कैशबैक के मामले में, लेकिन ये credit card मिलना थोड़ा सा मुश्किल होता है। आपका सिबिल स्कोर अच्छा होना चाहिए। अगर आपका सिबिल स्कोर अच्छा है तो आपको ये credit card मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं कि आपके लिए ये एक वैल्यूएबल वीडियो होगा और आपके लिए हेल्पफुल भी होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को आप लाइक जरूर कर दीजिए और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए ताकि लोगों तक जानकारी पहुंच सके। और ये वीडियो वॉच करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।